आज मैं बहुत दिनों बाद कोई वीडियो शूट कर रही हूँ क्योंकि अभी जो लॉगड़न स्टार्ट था उसमें थोड़ा बीजी भी थी थी इस वज़े से मैंने कोई वीडियो शूट नहीं किया और मैंने कुछ वीडियो पोस्ट नितोर बोहुत दिनों बाद में कुछ शूट कर रही हूँ यह बीडियो को special नहीं है मैंने 4 प्रोड़क्स मंगबाया है online से उसी का honest TV है अगर आपको यूसफुर लगे तो आप इसे जरूर पर्चेस कीजिए मैं लिंक रिस्क्रिशन बॉक्स में दे दूंगी अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए एड़ ऐसे ही आने वाले वीडियो को देखते रहें लिए चानो का सब्सक्राइब जरूर कीजिए चलिये बढ़ते हैं प्रोडक्ण की तरफ देखते हैं कि मैंने क्या-क्या मंगवाया है जो गाइज यह जो दो प्रोडक्ट है यह मैंने फिर्पकार से मंगवाया है तो यह मेरा first product है जो कि है सिलने कुछ company है उसका है यह and face and body hair threading system है यह तो मैंने अभी lockdown में हम लोग तो बहार जा नहीं सकते पालर जा नहीं सकते इसलिए threading के लिए मैंने मंगवाया था सो मैं आपको दिखाती हूँ कि यह मुझे कितना use आया है तो इसमें जो है हमें तो इसमें जो है हमें यह दो product मिलेंगे एक तो यह thread है and एक कैची जैसा कुछ equipment है जिसे कि हम threading कर सकते हैं easily and इसमें हमें यह एक book भी मिला है जिसमें की सारी process लिखी हुई है threading करने की and मैंने जो है बहुत सारे review भी रेखे थे YouTube पर जिसमें की बताया था कि बहुत easy होता है बहुत easy होता है बहुत अच्छा होता गुड होता है इसलिए मैंने यह मंगवा दिया बट मैं honestly बता रहे हूं कि मुझे बिल्कुर भी use नहीं आया क्यूंकि आपको बताती हूं यह जो इसमें thread है यह थोड़ा ढीला हो गया आप देख सकते हो कि मैंने इससे upper lips किये थे तो इससे जो है upper lips बहुत easy हो जाता है इवन अपने face पे अगर छोटे-छोटे hairs भी है एंड हम उससे remove करना चाहते तो बहुत easily remove हो जाता है इसे use करना भी बहुत easy है तो मतलब आप book में देखोंगे तो easily आपको समझ जाएंगा मैं demo नहीं दिखा रही हूं अगर आप चाहते हो तो मुझे comment जरूर कीजिए मैं next video में आपको demo करके जरूर दिखाऊंगी तो इसमें जो है बहुत easily hair remove हो जाते है face के भी upper lips के भी लेकिन threading के लिए ये बिल्कुल भी useful नहीं है मुझे बहुत सारे लोगों ने मतलों मैंने देखा था YouTube पर बहुत लोगों ने गोला था कि बहुत अच्छे threading हो जाता है बहुत अच्छे से हो जाता है बट बिल्कुल भी नहीं होता है मैंने try किया करने का बट नहीं हुआ इवन मुझे यहां पर थोड़े pimples आ गए यह करते करते इस वज़े से मैं अपनी threading को वैसे भी बिल्कुल मतलब नहीं बिगाड़ा चाती थी तो मैंने बिल्कुल भी इससे नहीं किया बस थोड़ा ही dry किया था बट नहीं हुआ बट इससे जो है upper lips बहुत अच्छे से हु बहुत अच्छा है लेकिन threading के लिए बिल्कुल यूसफुल नहीं है तो यह था मेरा होने स्ट्री हूँ इसके लिए पता नहीं लोग कैसे कर लेते बोलते हैं कि बहुत अच्छे से होता है पर मुझसे बिल्कुल भी नहीं हुआ यह सो वैसे अच्छा है अच्छे नहीं लगते तो अपर लिए यूसफुल लगा बहुत अच्छा तो मैं इसका भी लिंक आपको दे दूंगी टू थार्टी रूपिस में मैंने कुछ लिया है इसमें हमें thread भी मिले है कभी वह जैसे वह thread ढीला हो चुका है आप देख सकते हो तो उसी के लिए हमें अगर आपको इसका फूल डेमो देखना है तो आप मैंसे कमेंट जरूर कीछे मैं इसका नेक्स्ट वीडियो इसका बुड़ा फूल डेमो बनाऊंगी तो यह था मेरा फ्रस्ट प्रोड़क्त सो गाइस बढ़ते हैं अब सेकेंड प्रोड़क्त के दाव तो मेरा है यह सेकेंड प्रोड़क्त है मेरा ज्वेलरी बॉक्स ज्वेलरी बॉक्स है एंड मैंने इसे 309 रूपीज में पर्चेस किया यह ज्वेलरी तो हमें इस तरह के बॉक्स में यह रिस्यू होती है इस त्रफ के अंदर इस टाइप का पॉक्ट मिलता है जिसमें की अमे की हमें पैकिम होलिं के इसी होती है माइ अंदर अगेन एक प्लास्टिक का रैपर से रेप की हुई है इस टाइप की एजवयुलरी थे इसमें यहाँ पर थ्री मोति चेन लगा हुआ है बोट सैट 3 मोती चेंड लगा हुआ है आप देख सकते हो और इसका जो पेंडेंट है यह बहुत ही खुबसूरत है मुझे इसका जो पेंडेंट है स्पेशलिस का पेंडेंट जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया एकदम ट्रैडिशनल जोईलरी जैसा लगता है जैसे हम सिल्क साड़ी वीयर करते है तो उस पे यह बहुत ही उटकर लगता है मुझे मैंने इस आड़ी पर वीयर करने के लिए इसे पर्चेस किया है एकद्ट 300 रुपेस में मुझे बहुत अच्छा पड़ा है मुझे बहुत बहुत ज्यादा पसंद आया है यह पहनने पर कुछ इस तरह का यह लगेंगा आप देख सकते हो आप में इसमें इयरिंग्स भी मिलते हैं और मैं आपको इयरिंग्स दिखाती हूँ आप इसके इसके इयरिंग्स जो है वो भी बहुत ज्यादा ब्यूटिफुल है जुमके वाले इयरिंग्स है आप देख सकते हो ट्रैडिशनल वियर में इस तरह के जुमके वाले इयरिंग्स जो है बहुत ही अच्छे लगते हैं इस टैप की है इयरिंग्स है तो मुझे ये ये वाला नेक पीस बहुत ज़्यादा पसंद आया क्यूंकि इसका प्राइज जो अनली 300 है एं 300 में कॉलिटी भी इसकी बहुत अच्छी है ये रिंग्स भी हमें बहुत अच्छी मिले हैं तो मैं मुझे तो बहुत पसंद आया आप लोग कैसा लगा आप मुझे तो कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर आपको अगर पसंद आया हो और आप इससे पर्चेस करना चाहते हो तो मैं लिंक प्रीज सुच्छी बॉक्स में दे दूंगी आप चेक आउट कर लिए तो नहीं की है मैंने इससे पर्चेस किया है मिशो से मिशो आपकी बारे में आप सभी लोगों ने सुना होंगा वहां पर बहुत सारे लोग रिसलिंग करते हैं अपने प्रोड़क्त की तो मुझे बहुत मतलब मैंने सोचा कि मैं भी मंगवा कर देखती हूं पिछली बार मैंने प्रोड़क्त है वो इस तरह की पैकेजिंग में होते हैं इस टाइप की पैकेजिंग में ही अभी तक की मुझे रिसीव हुए है इस तरह कि रहते हैं तो यह मेरा है वर्स्ट ब्लाउज यह जो ब्लाउज है कुछ इस तरह से आप देख सकते हो यह मुझे आइथिंग 400 रुपीस में मैंने इससे पर्चेस किया है और 400 रुपीस के इस प्राइज 400 ये मुझे बहुत ही अच्छा रिसी हुआ है इसकी जो कॉलिटी है बहुत अच्छी है आप देख सकाए मैंने मार्केट में भी सर्च किया है ब्लाउज इसको और मैंने वहाँ से पर्चेस भी किया है 900-2000 रुपिस में कोई भी रेडिमेंट प्लाउज आपको वर्क वाला नहीं मिलेगा कहीं पे भी लोकल शॉप में भी नहीं मिलेगा मैंने खुद देखा है 400 में मुझे यह जो प्लाउज है बहुत अच्छा मिला है पीछे में इस तरह से डोरी लगी हुई है फॉर्ण्ट का जो है बोटनिक गला है बोटनिक डिजाइन दिया गया है और आप देख सकते हो की मुझे की अच्छे अच्छे लगे है यह ब्लाउज जो है मुझे सच में बहुत अच्छा मिला है तो चलिए मैं आपको इसका क्लोज अप दिखा रेती हूँ कि आपको क्लोज से देखने पर यह ब्लाउज कैसा लगता है शायर हो सकता है वीडियो में उतना अच्छा यहां पर नहीं समझ आया आये इसका क्लोज अप करके दिखाती हूँ आपको आपको यह ब्लाउज कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगे और बढ़ते हैं सेकंड ब्लाउज की तरफ तो यह है मेरा सेकंड ब्लाउज और यह बहुत ही अच्छा है यह आई थि मैंने 600 रूपिस में पर्चिस किया था यही ब्लाउज जो है मैंने रेगी मिट देखा शॉप पर तो 1200 या 1300 का था उस टाइम पर लेगी मैंने पर्चिस नहीं किया था तो यह जो ब्लाउज है मुझे बहुत बहुत जादा अच्छा लगा क्योंकि आप देख सकते हो इसमें इंब्रोइडरी वर्क वेगरे की इसमें इस तरह से नेक में इंब्रोइडरी वर्क किया गया है बॉटम साइड में पुरा इंब्रोइडरी वर्क किया है और बैक कि बहुत अच्छा है इसका आप देख सकते हो मैं इसका close up दिखाऊंगी आपको एक बार तो आपको समझा जाएंगा अभी कैसा ये मेरे fitting की नहीं है दोनों भी blouse इसलिए मैं इसे wear करके नहीं दिखा रही हो इसे मुझे fitting करवाना पड़ेंगा इसके hand में इस तरह का work किया गया है जो कि बहुत बहुत beautiful work है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है आप देख सकते हो इस तरह कि इसके दोनों भी hand है इसके बहुत ही अच्छा लगा है मुझे blouse इसकी जो quality है वो भी बहुत अच्छी है दोनों भी padded ही blouse है लेकिन अगर आप जाये तो padded इसमे का निकाल सकते है अंदर का जो अस्तर है उससे निकाल के आराम से padded जो है इसका निकाल सकते है इसे भी मैं आपको close up से दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छी से idea मिल जाए कि blouse कैसा है तो चली है दिखाती है आपको दोनों के blouse कैसे लगया आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए ये जो blouse थे ये मीशो से थे ये मीशो में जो है link नहीं दिया जाता तो इसलिए मैं ये दोनों blouse के link तो provide नहीं कर पाऊंगे लेकिन अगर आप उस महाँ से purchase करना चाहते है तो मीशो आप डाउनलोड करके आप महाँ पर search कर सकते है blouse जिसने की ये सारे designs आ जाएंगे ऐसे blouse आपको बहुत सारे मिलेंगे और सब के price जो है अलग-अलग मिलेंगे अलग-अलग shoppers लोग अलग-अलग price रखते है आप एक बाद check out कर लिज देंगा और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा helpful लगा हो पसंद आया तो वीडियो को like जरूर कीजे और ऐसे आने वाले वीडियो को देखते है निकले चैनल को subscribe जरूर कीजे so मैं मिलती हूँ आपसे नेक्ष वीडियो में जब तक लिए बाई thank you thank you for watching प्रूर के जरूर के जरूर के जरूर कीजे